राम राम दोस्तों कुकविछ छिल्पा में आप सब का स्वागत है आज हम बनाएंगे सेपू की सबजी जो मुंग की डाल डाल कर बनाएंगे जो बहुत टेस्टी बनती है और सेहत के लिए भी बहुत अच्छी होती है चलिए शुरू करते हैं तो उसके लिए यहाँ पर मैंने एक जोडी सेपू की सबजी ली है जिसे अच्छी तरह से साफ करके दो कर काट कर रखी है साथ ही एक केटोरी मुंग की डाल ली है जिसे दो घंटे से पानी में भीगो कर रखा है और अब बनाएंगे एक वाटन तो उसके लिए यहाँ पर मैंने हरी मिर्च ली है जो जादा तीकी नहीं है इसलिए मैंने जादा ली है आपको कितना तीका पसंद है उस हिसाब से लहसुन की कलिया जिसे मिक्सर जार में पीस कर रखा है साइड में गड़ाई गयास पर रखी है जिसमें डाला है एक बड़ा चमच तेल साथ ही डाला है आधा चमच जीरा और जो वाटन हमने बनाकर रखा है लहसुन और मिल्च का वह हम इसमें डाल देंगे और इसे गोई हुई मूंकी डाल एक हद मिनिट के लिए इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसके बाद ये देखिए इसका टेक्शर ये अच्छी तरह से मिक्स हो गई है अब हमें इसमें डालना है जो सेपू की सबजी हमने अच्छी तरह से काट कर रखी है वो इसमें इस तरह से डाल देंगे यह देखिए और अब इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है ग्यास की फ्लेम बिल्कुल नहीं बढ़ानी है वरना डाल जो है कड़ाई को चिपक जाएगी और जल जाएगी ग्यास की फ्लेम लो ही रखनी है और लो फ्लेम पर ही इसे अच्छी तरह से मिक्स क जाएगा उसके बाद जो है हम गैस की फ्लेम बढ़ा सकते हैं तीन से चार मिनिट यहां पर लग जाते हैं इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के लिए और यहां पर आप देख सकते हैं यह अच्छी तरह से मिक्स हो गया है अब इसमें डालना है आधी कटोरी से भी कम पानी जिस इसे अच्छी तरह से मिक्स करके ढ़के रखेंगे दो मिनिट के लिए लो फ्लेम पर तो पानी की वज़े से डाल और सेपो की सबजी जो है कड़ाई को नहीं चिपकेगी और नहीं जलेगी बल्कि अच्छी तरह से स्टीम होगी कुक होगी इसलिए इसमें थोड़ा सा पान कर दिया है अब देख सकते हैं यहां पर सेपो की सबजी जो है बनकर रेडी है जो बहुत टेस्टी लगती है रोटी के साथ चपाती के साथ यहां तक की चावल के साथ भी यह सबजी बहुत टेस्टी लगती है टिफिन के लिए भी आप यह सबजी बच्चों को दे सकते हैं बड़ों को भी या फिर कहीं ट्रावलिंग करना है तो भी लेके जा सकते हैं बहुत टेस्टी लगती है तो मिलते हैं नई वीडियो उसके साथ थांक्स पूर वाचिंग